Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional में हम लोग अब स्टार्ट करेंगे पास्ट ईयर क्वेश्चंस के डिस्कशन और हम लोग स्टार्ट करेंगे 2019 के क्वेश्चन पेपर से। 2019 का क्वेश्चन पेपर का पेपर नंबर वन ऑलरेडी देखिए पब्लिश हो चुका है। प्लेलिस्ट में जाकर के आप वहां पर देख सकते हैं, डिस्कशन को सुन सकते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे पेपर नंबर टू के बारे में और इसी चीज़ को हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। देखिए हर एक पेपर में, in fact paper one and paper two दोनों में ही दो सेक्शन होते हैं। एक होती है जो हम सेक्शन वन बोलते हैं, सेक्शन ए, और दूसरी होती है सेक्शन बी। तो हम लोग for the sake of discussion and for ease of discussion हम लोग दोनों सेक्शन सेपरेट सेपरेट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो एक पार्ट आपकी सेक्शन ए आज आ जाएगी, सेक्शन बी आपकी कल आ जाएगी, एंड इसी तरीके से हम लोग आगे जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको कंप्लीट करेंगे। कोशिश करेंगे हम लोग कि जितना पीछे जा सकते हैं उतना पीछे जाएंगे और उसके क्वेश्चन पेपर को लेंगे, लेकिन एक पॉइंट के बाद क्वेश्चंस कंटिन्यूअसली रिपीट होंगे। सो ये देखेंगे हम लोग कि कहाँ तक हम लोग जा सकते हैं और उसके बाद जब क्वेश्चंस रिपीट होने लगेंगे then we will stop. Clear? कोशिश हम लोग यही करेंगे कि हम लोग 2009 से लेकर के 2019 तक के तो डिस्कशन करेंगे ही करेंगे पेपर वाइज। इसके बियॉन्ड अगर जाना होगा तो वी विल सी कि हम लोग कहाँ तक जा सकते हैं। फिलहाल देख लेते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पेपर। क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो देखिए ये आपका क्वेश्चन पेपर है और यहाँ पर सबसे पहले आप लोग ये पढ़ लीजिए कि इसमें क्या-क्या चीज़ें पढ़, अ, मतलब, अ, करनी होती है, द इंस्ट्रक्शंस, क्योंकि इंस्ट्रक्शन कभी चेंज नहीं होते, इंस्ट्रक्शन जनरली कोई पढ़ता नहीं है। मोस्ट ऑफ मतलब 95% लोग तो इंस्ट्रक्शन जानते भी नहीं है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि टोटल के टोटल एट क्वेश्चंस हैं। एट क्वेश्चन में से क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर फाइव ये दोनों कंपलसरी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इसके अलावा बाकी तीन और क्वेश्चन आपको करना है। जैसे इस पार्ट में अगर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन ये जो है कंपलसरी है, फर्स्ट का ए हो गया, फिर फर्स्ट का बी सी डी इस तरीके से हो गया, टू थ्री एंड फोर ये आपके सेक्शन वन में बच गए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव ये कंपलसरी है। अब देखिए सिक्स सेवन एट, तो यानी कि आपके पास छह क्वेश्चन है, छह क्वेश्चन में से तीन अटेम्प्ट करना है। बट एक यहाँ पर सीन ये होता है कि आप हर एक सेक्शन से मिनिमम एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे ही करेंगे, यानी कि क्वेश्चन सेक्शन ए से टू थ्री अटेम्प्ट करके और फिर सेक्शन बी से आप क्वेश्चन नंबर, अ, मतलब सिक्स अटेम्प्ट कर सकते हैं, या इस तरीके से। मतलब आपको दोनों में बैलेंस बनाना होगा, दोनों चीज़ों को करना है। ऐसा नहीं है कि सेक्शन ए से ही आप सारे क्वेश्चन तीनों के तीनों क्वेश्चन उठा लें, ये काम आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई छोटी मोटी इंस्ट्रक्शन। अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन पेपर है देख सकते हैं आप कि this is, uh, in the format of section A and section B. तो कुछ सेक्शन नंबर ए तक हम लोग देखेंगे, यानी कि फोर के सी तक हम लोग देखेंगे आज के इस डिस्कशन में। फटाफट डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। This discussion is obviously of paper number two. Paper number two में जो प्रॉब्लम जनरली, एस्पिरेंट्स को फेस होती है वो ये होती है कि क्वेश्चंस आर वेरी जनरल, कैसे इसको हम लोग geography लिखें। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग सीखेंगे कि कैसे एक जनरल क्वेश्चन को भी geography optional के क्वेश्चन में लिखना है, कैसे हम Paper 1 के कंसेप्ट्स को Paper 2 में हम इंटीग्रेट कर सकते हैं, कैसे इसे रिलेट कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट ए जो है वो सीधे सीधे मैप मेकिंग बेस्ड है। मैप मेकिंग के लिए ऑलरेडी एक सीरीज़ लगी हुई है, सीरीज़ को इस डिस्कशन के एंड में सजेशन में भी डाल दिया जाएगा, तो वहाँ पर आप जा करके देख सकते हैं। अब इसमें देखिए जो 5 लोकेशंस आती हैं उसमें से देखिए 3 ही लोकेशन एट मैक्स आपको आती रहेगी, बहुत लकी रहेंगे तो 4 आती रहेगी। एक इसमें से लोकेशन ऐसी होती है जो आपको नहीं आएगी, तो उस पर बहुत ज़्यादा फाइट भी नहीं करना है, क्योंकि देखिए 2 मार्क्स का है and you can simply skip it, ठीक है, ज़्यादा कुछ उसमें फाइट करने की ज़रूरत नहीं है, because ये जो है वो upsc का ईगो है, तो ईगो किसी का हर्ट नहीं करना चाहिए, उसको छोड़ देना चाहिए। चलिए खैर हम लोग आते हैं और इसमें जो लोकेशन आपको न समझ में आए, नहीं आए, तो आप सीधे गूगल करिएगा। देखिए इसमें कोई चीज़ मेरे बताने लायक नहीं होती है, just have to Google it and, uh, just watch the locations, that is, ठीक है। यहाँ पर देखें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बी में the question is examine the major cause of ground water depletion in India. अब देखिए मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट्स क्या करेंगे, सीधे सीधे इंट्रोडक्शन लिखेंगे ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर का स्टेटस लिख देंगे एट मैक्स, और फिर इसके बाद से मेन बॉडी में आकर के जो ग्राउंड वाटर की डिप्लीशन है उसको लिखना शुरू कर देंगे। नो डाउट कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं कुछ नहीं है, लेकिन एंड में अगर आप ये 10 नंबर का क्वेश्चन है, you will end up in getting near about 3 at max, लेकिन इस 3 को आप 4, 4.5 में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, this is the main trick here कि कैसे इस जनरल राइटिंग को आप एक optional राइटिंग में कन्वर्ट करेंगे। कुछ नहीं करना है, देखिए जब आप इंट्रोडक्शन लिखिए तो इंट्रोडक्शन में आप ग्राउंड वाटर स्टेटस को मत बताइए, आप बताइए physiography of India, physiography of India, ठीक है। इस फिजियोग्राफी के बाद यहीं पर आप बता दीजिए कि कहाँ कहाँ पर ग्राउंड वाटर की पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है। पॉसिबिलिटीज के बाद आप बता दीजिए कि what exactly is the meaning of aquifer. तो एक्वीफर के बारे में आप आ गए, आप एक्वीफर आपने बता दिया, अब कहीं ना कहीं आपने ये बता दिया कि aquifer is the sink through which water is getting recede into the ground water, और इस तरीके से जो होता है हम इस ग्राउंड वाटर का यूज करेंगे आगे। अब इस ग्राउंड वाटर में, इस एक्वीफर में ही आप बता दीजिए, obviously there are limited water and now connect with the status of water कि कितना percent of the water is in the format of aquifer या फिर ग्राउंड वाटर। पैराग्राफ चेंज करके आप आइए और मेन बॉडी की तरफ आ जाइए। पैराग्राफ चेंज करके यहाँ पर बताइएगा कि there are some causes through which water is getting depleted.
या फिर इसको और कनेक्ट करने के लिए this is the best way, आप किसी ना किसी एक करंट इवेंट्स को जोड़ दीजिए। अगर आपको कोई स्टेट स्टैट्स या डेटा पता है कि इंडिया में या वर्ल्ड में ग्राउंड वाटर की डिप्लीशन बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अगर आपको डेटा पता है तो कोट द डेटा कि 6%, 10%, 15% जितना भी डेटा है, या फिर आप सिंपली लिख लीजिए कि ग्राउंड वाटर डिप्लीशन इंडिया में काफ़ी ज़्यादा हो रही है and this can obviously lead to a disastrous situation. Paragraph change करके आप लिख दीजिए there are various causes through which water is getting depleted. अब इस मेजर कॉजेस पे आ जाइए। मेजर कॉज आप सीधे सीधे एक हेडिंग डाल सकते हैं और उसके बाद से पॉइंट पॉइंट फॉर्मेट में लिखना शुरू कर दीजिए। सबसे पहला नंबर एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में आप बता दीजिए कि इरिगेशन होती है और उसके बेसिस पे वाटर जो होती है वो ग्राउंड वाटर यूज़ किया जाता है और इस तरीके से ये पल्यूट हो जाता है या डिप्लीट हो जाता है, जो भी कहना है। सेकंड, इंडस्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में भी प्योरिफिकेशन प्रोसेस में जो है इसका यूज़ होता है, तो इसके बेसिस पर भी हम लोग कह सकते हैं कि वाटर जो है वो डिप्लीट हो रहा है। तीसरी चीज़ एनर्जी कंजर्वेशन या एनर्जी प्रोडक्शन में। अब जैसे चाहे कोल बर्निंग हो, चाहे इलेक्ट्रिक, किसी भी तरीके से अगर आप इलेक्ट्रिक सप्लाई कर रहे हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स वगैरह लगा रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो ग्राउंड वाटर डिप्लीशन है वो होगा ही होगा। इसके अलावा न्यूक्लियर में भी वाटर का यूज़ पड़ता है और वो प्योर वाटर का यूज़ पड़ता है, और इस कारण से हम ग्राउंड वाटर का अगेन यूज़ कर लेते हैं। शेल गैस के बारे में आप लिख सकते हैं। शेल गैस को भी एक्स, अ, मतलब एक्सट्रैक्ट करने में ग्राउंड वाटर की ही या फिर purest format of the water की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर हो गया। इसके अलावा लास्टली आप बता सकते हैं अदर्स, और इस अदर्स में आप मल्टीपल चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे हाउस होल्ड की चीज़ें हो गई, ठीक है। इसके अलावा आर ओ वाटर के बारे में हो गया। देखिए आर ओ वाटर में बहुत ज़्यादा ही वो पानी जो है वो वेस्ट होता है, तो इन सब के बेसिस पे आप चीज़ों को कनेक्ट करके लिख सकते हैं। नीचे जो चीज़ें बताई गई हैं वो आप इजीली लिख सकते थे, पहले भी लिख रहे थे। ये जो ऊपर में आपको एक कनेक्टिंग डॉट बताया गया है, ये कनेक्टिंग डॉट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो मैंने आप लोगों को सिखाया वो ये कैसे हमें आंसर का एक फ्लो मेंटेन करना है। अब देखिए शुरुआत में हम लोगों ने फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया के बारे में बात किया, मतलब कहीं ना कहीं हम लोगों ने इस ग्राउंड वाटर और एक्वीफर के लिए जो फिजिकल कंडीशन रिक्वायरमेंट है उसको हम लोगों ने पहले डिफाइन किया। फ्लो मेंटेन करने के लिए इसी को हम लोगों ने जस्टिफाई कर दिया विद द स्टैट्स। एक हम लोगों ने डेटा लिख दिया कि वाटर की क्या अवेलेबिलिटी है, उसी को और आगे हमें मोल्ड करना है, डिप्लीशन की ओर जाना है, तो हमने सीधे कनेक्ट कर दिया किसी ना किसी डेटा के थ्रू या करंट इवेंट के थ्रू कि इतना वाटर डिप्लीट हो रहा है, और फिर हम लोग सीधे अपने मेन क्वेश्चन पे आ गए कि this is the major causes, और वही कॉजेस के बारे में आपने लिख दिया सीधे। क्लियर? तो आपको बस दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक कि कैसे ज्योग्राफिकल लैंग्वेज या ज्योग्राफिकल टर्म्स या फिर geography को यूज करना है, और दूसरा फ्लो कैसे मेंटेन करना है। That's all. This is all about our answer writing, this is all about mains answer writing. Clear हो गया?
इसके अलावा देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सी। यहाँ पर देखेंगे तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन है कि why is Indian monsoon erratic in nature. अब देखिए क्वेश्चन कुछ नहीं है, question is simply disruption in Indian monsoon के बारे में है। This is disruption in Indian monsoon, clear. तो इस तरीके की थोड़ी सी लैंग्वेज बदल करके पूछी जा सकती है। एक्सप्लेन करना है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, सीधे पॉइंट टू पॉइंट लिख देना है। क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ पर पहले मैं बता देता हूँ लोग गलती क्या करेंगे, फिर मैं बताऊंगा इसमें लिखना क्या है, ठीक है। पहले आपको गलती जरूर पता होनी चाहिए, इनफैक्ट हो सकता है कि आप भी वही गलती रिपीट कर रहे हो। देखिए सीधे सीधे कई लोग लिख देंगे कि what is Indian monsoon introduction में, इंट्रोडक्शन में आप लोग लिख देंगे कि इंडियन मानसून क्या है, या फिर फ्लो चार्ट भी आप बना सकते हैं इसको लेकर के। This is plus flow chart आप बना सकते हैं और इस फ्लो चार्ट में आप दिखा सकते हैं कि कैसे मानसून डेवलप होता है। तो यहाँ पर आप बेसिकली डेवलपमेंट ऑफ मानसून को दिखा सकते हैं, ठीक है। वही साउथ ईस्ट विंड किस तरीके से जो होती है वो बदलती है, I T C Z नीचे जाता है और चेंजेस आते रहते हैं, वो सब चीज़ें जो होती हैं आप बता सकते हैं। अब इसके बाद आप सीधे सीधे मेन बॉडी में आ जाएंगे और जो main content of the question है वो लिखेंगे। क्या लिखेंगे आप, लिखेंगे आप एक्स, अ, सीधे यहाँ पर लिख सकते हैं एल नीनो के बारे में आप लिख देंगे कि El Nino is the cause, El Nino, La Nina सब एक ही चीज़ है, एल नीनो, ला नीना, एंसो, ठीक है। या फिर आप मोडोकी के बारे में बता सकते हैं, या फिर आप M J O Madden Julian oscillation के बारे में बता सकते हैं, या फिर इंडियन ओशियन डाइपोल के बारे में आप बता सकते हैं, या फिर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में आप बता सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आप लिख देंगे और टू द पॉइंट पॉइंट यही सब आप लिख देंगे। और फिर एंड में क्या होगा, नंबर कट जाएगा, नंबर आपको फिर वही ढाई नंबर मिल जाएगा और फिर आपको आगे बढ़ा दिया जाएगा। देखिए इसमें कंटेंट कोई नहीं, कंटेंट यही लिखना है, सब के सब यही लिखना है, बस तरीका बदलना है। कैसे तरीका बदलना है, देखिए इंट्रोडक्शन जो आपने लिखा है सेम एज इट इज यहाँ पर भी लिखना है, सेम। मैप एक और लगा देंगे तो और अच्छा हो जाएगा, तो मैप लिख करके और भी आप बना सकते हैं। बॉडी में क्या करना होगा आपको कि यहाँ पर आप बताएंगे कि in recent past we have seen, uh, there is a delay in the Indian monsoon और there is a break in Indian monsoon. तो इस तरीके से आप बेसिकली अपने फ्लो को मेंटेन करेंगे। तो आपने फ्लो को मेंटेन किया। अब इसके बाद क्या करेंगे कि there are some reasons, some natural reasons as well as anthropogenic reason जिसके कारण से इंडियन मानसून में हमें एक डिसरप्शन देखने को मिलती है। Those reasons are number one. अब देखिए एल नीनो ला नीना को यूज करना है, but I will not write El Nino और La Nina directly because these are the, you can say कि these are the effects, but they are asking why, reason पूछ रहा है, ये इफेक्ट्स हैं। यहां पर मैं बताऊंगा कि देयर आर प्रेशर डिफरेंस और there are temperature difference, temperature difference along Pacific.
because of which, because of which there is a, there is a cyclic shift in, cyclic shift in Walker cycle, Walker cycle, and which ultimately lead to disruption in Indian monsoon. This effect is known as El Nino, या फिर ज़्यादा हो जाए तो ला नीना, और इस तरीके के सोल्यूशन को हम लोग एंसो बोलेंगे। This is the way through which you can write the answer. Content वही है, बस टोन तरीका बदल दिया गया है। दूसरी चीज़, इसी तरीके से आप मोडोको की डिफाइन कर सकते हैं, एमजेओ को डिफाइन कर सकते हैं, इंडियन ओशन डायपोल को बता सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली आप लिख देंगे there is a difference in temperature and pressure noted along the Indian monsoon because of which there is subsidence problem in the winds, जिसके कारण से अल्टीमेटली इंडियन मानसून को प्रॉपर विंड या फिर प्रॉपर वाटर वेपर नहीं मिल पाता है, जिसके कारण से इंडियन मानसून वीक पड़ जाती है या फिर डिले हो जाता है। इस तरीके की चीज़ें आप बता सकते हैं। ये हो गई नेचुरल कॉजेज। इसी तरीके से आप एंथ्रोपोजेनिक पे भी आ जाएंगे कि there are multiple projects, multiple developments going on because of which there is a problem of climate change, global warming, जिसके कारण से अगेन जो cyclic shift in, uh, geographical process है वो डिसरप्ट हो रही है, जिसके कारण से अल्टीमेटली इंडियन मानसून पे एक इसका इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से जब आप लिखेंगे तो आपको अच्छा खासा नंबर भी मिलेगा, दूसरा फ्लो भी मेंटेन हो रहा है, and the main important thing is you are writing geography here, you are not writing any general thing. Clear हो गया? तो ये चीज़ आपको इस तरीके से लिखनी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, explain the significance of dry farming in drought prone area of India. अब देखिए ये जो ड्रॉट प्रोन एरिया है ये सब 1974 के दौरान में आया था एक command area development programme CADP। इसके देखिए वेरियस कंपोनेंट थे, उसमें से एक कंपोनेंट था drought area, drought prone area development programme. ये देखिए माजिद हुसैन बुक में काफ़ी बेहतर तरीके से लिखी हुई है, तो you can refer Majid Hussain page by page here in this book. ठीक है, इसको आप रेफर कर सकते हैं इंडियन geography के लिए, Paper 2 के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा गया है। लेकिन इसमें एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि चैप्टर 1 हमेशा चैप्टर 2 के साथ लिंक होगा, चैप्टर 2 हमेशा 3 के साथ लिंक होगा, 4 के साथ लिंक होगा। मतलब इस तरीके से जो भी चैप्टर अगर 4 पढ़ना है तो 1 2 3 ये इंटीग्रेट करिए। इसमें बुक में ऐसे इंटीग्रेट नहीं की गई है, ये आपको सीखना होगा कि यू मतलब you are comfortable in connecting the dots of the chapter number 1 2 3 in the chapter number 4। तो ये आपको सीखना है, ये आपको करना है, यही चीज़ आपको आंसर राइटिंग में भी करनी है। क्लियर?
ओके, सो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है, question is drought, drought prone area में ड्राई फार्मिंग कैसे करनी है। तो देखिए यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, यहाँ पर भी आप फिजियोग्राफी को बताएंगे। सबसे पहले आप फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को बताएंगे, लेकिन यहाँ पर फिजियोग्राफी बताने में आपको जो ध्यान रखना है वो ये रखना है वाटर अवेलेबिलिटी बेसिस पे, वाटर अवेलेबिलिटी, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे मान लीजिए आप हिमालयन बेल्ट के बारे में बता रहे हैं तो वहां पर आपका फोकस होना चाहिए कि there are, uh, Himalayan rivers through which irrigation can be possible. इसी तरीके से जैसे पंजाब है, पंजाब मतलब पंच, पंच मतलब पांच, फाइव रिवर्स वहां पर बहती हैं, इस वजह से पंजाब नाम पड़ा है। तो इरिगेशन की काफ़ी अच्छी अवेलेबिलिटीज़ है वहाँ पर। फिर ग्रेट प्लेन्स में आप आ जाएंगे, वहाँ पर आप बता देंगे कि there are, uh, Ganga Yamuna मैदान, गंगा नर्मदा दोआब है, जिसके कारण से यहाँ पर भी इरिगेशन की काफ़ी अच्छी पॉसिबिलिटीज़ है। फिर आप पेनिनसुलर इंडिया में आ जाएंगे, डेक्कन के बारे में बता देंगे और कहेंगे कि दिस एरिया इज ऑफ, यहाँ पर भी हालांकि नदियाँ हैं, rivers are there, but they are not, you can say कि Himalayan type rivers, they are different, they are peninsular rivers and they are rain fed, because of which sufficient amount of water is not available for irrigation in throughout the, uh, season, जिसके कारण से यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। And that is why we have to consider this as a dry land and we have to, uh, practice dry land farming here. Along with that, there are multiple other regions like drought prone area and regions, uh, in the areas of Rajasthan, Gujarat, ठीक है। तो इस एरिया में क्या है कि, uh, drought prone areas है and here dry land farming is the only thing that we can practice in the format of agriculture. Clear? तो यहाँ पर ये जो चीज़ इस तरीके से जब आप लिखेंगे then it will connect the dot of geography. अब आप आ जाइए मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा है आपका ड्राई लैंड फार्मिंग। अब ड्राई लैंड फार्मिंग तो खैर सब लोग पढ़े होते हैं, हर जगह पर आपने पढ़ा होगा, इनफैक्ट माजिद हुसैन में भी आप पढ़ सकते हैं, काफ़ी बेटर तरीके से लिखा हुआ है। यहाँ पर भी आप आ जाएंगे तो इसके तीन कंपोनेंट होते हैं। एच why we seed, हमेशा एक hybrid variety of such seed का इस्तेमाल करना है जो कि इस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाई की जा रही हो जो कम वाटर की अवेलेबिलिटी में भी अच्छा प्रोड्यूस दे रही हो। This is the first thing. दूसरी चीज़, ट्रेडिशनल वे ऑफ कल्टीवेशन होनी चाहिए, यहाँ पर ट्रेडिशनल तरीके से करी जानी चाहिए, ठीक है। फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जाए, पेस्टिसाइड का यूज़ किया जाए, ताकि कोई अटैक वगैरह भी होता है अगर, क्योंकि ड्राई लैंड फार्मिंग एरियाज़ में, अ, जो लोकस्ट अटैक है, टिड्डों का अटैक, वो हर साल होता है, तो इस पेस्ट मैनेजमेंट के थ्रू जो होता है हम ये मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा इरिगेशन की भी अवेलेबिलिटी कराई जानी चाहिए। दिस इज आवर डेवलपमेंट, या हम डेवलपमेंट के थ्रू कर सकते हैं। जैसे वेरियस प्रोजेक्ट जो है वो बनाए गए हैं, जैसे कि आपका जैसे अगर देखें तो इंदिरा गांधी कैनाल हो गई, या फिर अभी रिसेंट में क्या है कि कई सारे रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट्स वगैरह भी किए जा रहे हैं। इसके अलावा तेलंगाना में जो पोलावरम डैम, कालेश्वरम, ये सब प्रोजेक्ट, लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट वगैरह बनाया गया। This is also the same thing in the direction of for dry land farming, irrigation availability in the areas of drought prone area. Clear हो गया? तो ये जब आप पूरा का पूरा सिस्टम आप बनाएंगे then it will look like a complete answer and flow तो ऑब्वियसली इसमें बनी हुई है, ठीक है। बाकी मोर uh, अगर मान लीजिए ड्राई लैंड फार्मिंग वगैरह के बारे में आपको अगर कंफर्टेबल नहीं है तो I would recommend you to go through with the content again of Majid Hussain, या फिर अगेन जो होती है वो लेक्चर्स को भी आप रेफर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर आते हैं तो क्वेश्चन नंबर सेकंड ए यहाँ पर है correlate the agro climatic zones with agro ecological region of India. देखिए कई लोग इसमें डिस्कम्फर्टेबल हो गए थे, कई लोगों को समझ नहीं आ रहा था क्या लिखना है, कैसे लिखना है। देखिए इसमें कुछ नहीं करना है, केवल और केवल आप यहाँ पर तोड़ने शुरू करिए, कीवर्ड्स को छांटिए। कौन कौन से कीवर्ड है? पहला कीवर्ड है एग्रो क्लाइमेटिक जोन, क्लाइमेट है यानी बेसिस इसका क्लाइमेट वाला होगा। दूसरा है आपका एग्रो इकोलॉजिकल रीजन। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक है इकोलॉजिकल, दिस इज इकोलॉजिकल, और दूसरा है रीजन, तो एक हो गया रीजन। अब देखिए रिलेट करना है आपको इस क्लाइमेटिक से इस रीजन को, कहीं ना कहीं दिस इज फिजिकल geography क्योंकि क्लाइमेट है, और कहीं ना कहीं दिस इज ह्यूमन geography क्योंकि ये रीजन के बारे में बात कर रहा है। तो आपको ये लिंक करना है, यानी कि आंसर में आपको जो पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography का कंसेप्ट है वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। कौन-कौन से टर्म यहाँ पर आप टर्म यूज़ कर सकते हैं, कैसे फिजिकल को ह्यूमन के साथ रिलेट करना है, जो कि हंटिंगटन ने किया था, हंटिंगटन साहब ने किया था। पल्स ऑफ एशिया इनकी बुक थी, पल्स ऑफ एशिया, ठीक है, दिस इज द थिंग। इसके अलावा आप और भी चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे रिश्तोफन के बारे में लिख सकते हैं। रिश्तोफन ने भी फिजिकल और ह्यूमन को इंटीग्रेट करके कहा था कि हमें हर चीज़ को देखना चाहिए, तो physical plus human. This is just a introductory part कि आप क्या क्या चीज़ें लिख सकते हैं। इसके अलावा देखिए रीजनलाइजेशन के बारे में बात कर रहा है, तो आप रीजनलाइजेशन का मतलब आप हार्टशोर्न वगैरह की थ्योरी नहीं ले आएंगे। यहाँ पर है कंसेप्ट एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन, और एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन में एक ही थ्योरी आती है, that is the Whittlesey theory. तो विटलसे थ्योरी के बारे में आप यहाँ पर कोट कर देंगे जस्ट एक सिंगल लाइन। अब आप आ जाइए मेन मुद्दे पे। अगर आप एग्रो क्लाइमेटिक जोन वगैरह के बारे में पढ़े होंगे तो आपने यहाँ पर कई सारे क्लासिफिकेशन पढ़े होंगे, जैसे एम एस रंधावा, एम एस रंधावा का क्लासिफिकेशन हो गया, ठीक है। इसके अलावा पी सेन गुप्ता का क्लासिफिकेशन हो गया, पी सेन गुप्ता। इसके अलावा एक गैलिना, दिस इज गैलिना, S H S Y U K, ठीक है, शेश्युक या जो भी है, तो इन इनकी क्लासिफिकेशन भी आपने पढ़ी होगी। नहीं पढ़ी अगर हो तो I would recommend you to refer Majid Hussain book again, यहाँ पर काफ़ी बेटर तरीके से लिखा हुआ है। एग्रो इकोलॉजिकल रीजन में अगर आप आते हैं तो यहाँ पर देखिए क्लासिफिकेशन कुछ तेरह से चौदह एरियाज में किया गया, although we have twenty one agro ecological region, और वो जैसे हिमालयन हो गया, ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, डेक्कन, मतलब डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशन में बांटा गया है। यहाँ पर भी इन लोगों ने अलग अलग पैरामीटर्स लिए हैं, जैसे क्लाइमेट ले लिया है, फिजिकल फीचर्स ले लिया है। तो अब आपको क्या करना है, इस रीजन को इस रीजन के साथ में दोनों को पहले सेपरेटली लिखना है, फिर दोनों को जोड़ देना है, क्योंकि दोनों रीजन एक जैसे ही हैं। Because जो इकोलॉजी जो होती है वो कहीं ना कहीं क्लाइमेट से रिलेटेड है, और जब इन तीनों का क्लासिफिकेशन और साथ में इकोलॉजिकल रीजन का जब आप क्लासिफिकेशन कर देंगे तो अपने आप आपको लिंक दिख जाएगा, okay this is the region and this is the climatic zone and through which we can club and we can draw a conclusion here that this kind of crop, this kind of condition will happen here, और ये काम हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, फिफ्टीन से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि थ्री हंड्रेड वर्ड में आपको लिखना है, और बहुत ही सिंपली आप लिख भी सकते हैं। यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो यही थी जो मैंने आप लोगों को बताया कि आपको ये क्लासिफिकेशन एक यहाँ पर डाल दीजिए, दूसरा एक यहाँ पर क्लासिफिकेशन डालिए, और ये जो पर्सपेक्टिव वाली चीज़ है this is very important, this is the thing that actually brings you more marks, ठीक है, तो ये आपको एक्स्ट्रा मार्क्स दिलाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, critically analyse the role of multinational corporations in India's economic development with suitable example. Question अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन है एमएनसी का क्या रोल है इंडिया के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। अब देखिए ये देखने पे लगेगा यार ये तो इकोनॉमी का क्वेश्चन है, प्योरली gs इकोनॉमी का क्वेश्चन है, कैसे इसमें क्या geography लिखें। देखिए ये नो डाउट इकोनॉमी का क्वेश्चन है and economic geography is your in your syllabus, economic geography. अब देखिए इस इकोनॉमिक geography से आप कई सारे मॉडल्स को लिंक कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर काम है एमएनसी का। अब आपको पता है कि एमएनसी क्या-क्या करती है। एमएनसी सेकेंडरी सेक्टर को लिंक करती है, साथ ही साथ में टर्शरी सेक्टर में भी काम करती है। तो ये दो ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर एमएनसीज काम करती हैं। दूसरी चीज इंटरनेशनल ट्रेड है, ठीक है, इंटरनेशनल ट्रेड है, क्लियर। इसके अलावा ये क्या करती है, वैल्यू एडिशन करती है। This is value addition, this is value addition, ठीक है, वैल्यू एडिशन भी करती है। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, एम्प्लॉयमेंट, इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करती है। अब I guess आप लोग समझ पा रहे होंगे कि what exactly I am trying to connect here. Infrastructure के बाद एक सेंट्रल पॉइंट बनाती है, सेंट्रल पॉइंट या फिर कह लीजिए कि सेंट्रल मार्केट बनाती है, जैसे सेंट्रल मार्केट बना देती है, ठीक है। तो ये इजीली you can draw, बहुत ही आराम से आप कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है कि इसमें ये सब चीज़ें तो हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, तो हम भी जानते थे, आपने क्या बताया। यहाँ पर देखिए आपको मॉडल्स कनेक्ट करने हैं और मॉडल्स को कनेक्ट करने के लिए देयर आर डिफरेंट मॉडल्स। जैसे मॉडल्स के नाम पर वेबर का मॉडल भी जरूर है, लेकिन ये यहाँ पर रिलेवेंट नहीं है, क्योंकि जो वेबर का मॉडल है वो एक तरीके से बहुत ही बेसिक मॉडल है और रॉ मटेरियल और इंडस्ट्रीज को लेकर के है, तो ये लिखने का कोई मतलब नहीं है, आप जस्ट सिंपली स्किप कर सकते हैं इसको। यहाँ पर जो चीज़ लिख सकते हैं वो लिखेंगे आप सबसे पहले सिस्टम्स एनालिसिस, सिस्टम्स एनालिसिस, क्योंकि सिस्टम्स एनालिसिस में देखिए हम लोगों ने different different type of systems के बारे में तो पढ़ा ही था, साथ ही साथ में हम लोगों ने नेटवर्क देखा था। नेटवर्क में जैसे लीनियर नेटवर्क हो गया या फिर, अ, दो नेटवर्क को एक साथ जोड़ करके रखा गया था, कैस्केडिंग इफेक्ट देख लिया था हम लोगों ने। तो ये सब जो नेटवर्किंग है वो इस एमएनसी में बहुत ज़्यादा होती है, तो नेटवर्किंग के बारे में आप बताएंगे। इसके अलावा गुन्नार मिर्डल की कंसेप्ट बताएंगे, this is Myrdal's cumulative causation, cumulative causation इस थ्योरी को बताएंगे। इसके अलावा एक और थ्योरी है, that is the Friedman theory. इस फ्रीडमैन थ्योरी की जो कोर पेरीफेरी मॉडल है, this is core periphery model, इसको आप डिफाइन करेंगे। इन तीन मॉडल को आप बीच में, जैसे पहले आप एमएनसी को सबसे पहले आपका स्ट्रक्चर क्या होगा, स्ट्रक्चर होगा सबसे पहले डिफाइन एमएनसी, ठीक है, डिफाइन एमएनसी आपने कर दिया। अब इसके बाद से बताइए conditions, conditions that led MNC to become MNC या एमएनसी टू स्प्रेड, ठीक है। तो आपने कंडीशन बता दी कि हाँ ठीक है, these are few of the conditions, market availability होनी चाहिए, लेबर अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, रिसोर्स अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो अब इसके बाद से यहाँ पर आप इन सब चीज़ों को इस ज्योग्राफिकल मॉडल से कनेक्ट कर दीजिए, क्लियर। अब इसके बाद से बाकी जो ये सब चीज़ें आपने लिखी हैं, ये सब चीज़ें जितनी भी है, secondary, tertiary, international trade, value addition, employment, जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको कनेक्ट कर दीजिए, दैट्स ऑल, क्लियर। इसके बाद जब कंक्लूजन आप कर रहे हो तो एक इंडिया का केस स्टडी डाल दीजिए, कोई एक केस स्टडी डाल दीजिए, काम खत्म आपका, ठीक है। अब केस स्टडी में आप कोई भी एमएनसी के बारे में लिख सकते हैं, इनफैक्ट रिलायंस के बारे में भी लिख सकते हैं, टाटा के बारे में लिख सकते हैं, टीसीएस के बारे में लिख सकते हैं, ओएनजीसी के बारे में लिख सकते हैं, ये सब मल्टीनेशनल्स हो चुकी हैं, ठीक है। तो कहीं कोई भी आप एक एग्जांपल डाल करके केस स्टडी के बेसिस पे आप लिख सकते हैं, दिस इज द कंडीशन, ठीक है।
So this is your question number again, uh, 2 का भी, यहाँ पर भी देखिए 15 इंटू 15, यानी कि आप 250 वर्ड में एट मैक्स जा सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है discuss how watershed management has become a tool in eradication of rural poverty in India. क्या क्या कीवर्ड है यहाँ पर? सबसे पहला कीवर्ड है वाटरशेड मैनेजमेंट, दूसरा चीज है इरेडिकेशन, और तीसरी चीज है रूरल पॉवर्टी। कनेक्शन क्या है कि भाई रूरल पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इस रूरल पॉवर्टी को दूर करने के उपाय के तौर पर हम वाटरशेड मैनेजमेंट को यूज़ कर सकते हैं। यानी कि वाटरशेड मैनेजमेंट दो काम करेगा, एक तो इक-, इकोनॉमिक काम करेगा, दिस इज इकोनॉमिक, दूसरा ये रूरल पॉवर्टी का मतलब हो गया इकोनॉमिक काम करेगा, और दूसरा जो है ये एक टूल है, दिस इज अ टूल, और वो भी ज्योग्राफिकल टूल। अब देखिए इसको लिखना कैसे होगा, स्ट्रक्चर क्या होगी इसकी। स्ट्रक्चर काफ़ी सिंपल है, कुछ नहीं करना है आपको। शुरुआत करेंगे आप फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया से, अगेन फिर से फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, क्यों? और यहाँ पर फिजियोग्राफी को बहुत ज़्यादा डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये बताना है रॉक स्ट्रेटा कैसा है। रॉक स्ट्रेटा, जैसे आप लोगों ने एक कंसेप्ट पढ़ा हुआ है जहां पर यह बोला गया था कि जो हमारा साउथ इंडिया का पार्ट है वो कुछ इस तरीके से है और नॉर्थ इंडिया का पार्ट भी कुछ इस तरीके से है। यहाँ पर क्या है, हिमालय है, this is Himalaya and this is southern tip of India, क्योंकि इंडिया ट्रैवल करके आया है, सीधी सी बात है, इंडिया ट्रैवल करके आया इंडियन ओशियन से और अल्टीमेटली यूरेशियन प्लेट में टकराया है। ये जो यहाँ पर आपको दिख रहा है this is actually great plain, this is great plain. और एक ज़माने में क्या है, ये टेथिस सी हुआ करता था, दिस वाज टेथिस सी। अब देखिए वन सेकेंड, या अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये है आपका रॉक स्ट्रेटा, जिसके कारण से यहाँ पर वाटर की अवेलेबिलिटी नहीं हो सकती है, वाटर यहाँ पर जो है वो, अ, एक तरीके से स्टोर नहीं किया जा सकता है। तो अब क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर, यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, तो आप प्रॉब्लम के तौर पे यहाँ पर बता सकते हैं कि there is problem of water availability, और वाटर अवेलेबिलिटी होने के कारण से क्या होगा, फार्मिंग या फिर एग्रीकल्चर ये अफेक्ट हो जाएगा, नहीं हो पाएगा, यहाँ पर प्रॉब्लम रहेगी। तो फिर आप क्या कर सकते हैं, ऑब्वियसली आप इस फिजियोग्राफी को लिंक करेंगे फिर वाटर अवेलेबिलिटी से, कि यहाँ पर वाटर अवेलेबिलिटी नहीं है, स्टोर करना पड़ेगा, और स्टोर करने के कारण से यहाँ पर जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी होगी वो भी कुछ खास नहीं हो पाएगी, जिसके कारण से अगेन पोवर्टी होगी जो भी प्राइमरी सेक्टर पर डिपेंडेंट है। और मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो प्राइमरी सेक्टर पर ही डिपेंडेंट है। ये सब लिखना होगा आपको, अदरवाइज वो लिंक नहीं बैठेगा। तो प्राइमरी सेक्टर पर इस तरह से हो जाएगा। So as part of the solution water availability हमें करानी पड़ेगी, और इस वाटर अवेलेबिलिटी का एक सोर्स होता है टैंक इरिगेशन।
Tank irrigation. And this tank irrigation का एक छोटा सा एग्जांपल है वाटर शेड मैनेजमेंट। अब आप यहां पर आ जाइए, define watershed in a single line कि this is a bowl shaped structure which are lined, जिसके कारण से वाटर परकुलेट नहीं करता है। और एक फिगर भी आप बना सकते हैं, जैसे ये मान लेते हैं कि वाटर शेड है, मान लेते हैं वाटर शेड है, इस वाटर शेड में ये सेंट्रल पॉइंट है, इस सेंट्रल के फिर मान लेते हैं कि ये हमारा वाटर शेड का सेंट्रल पॉइंट है, दिस इज सेंट्रल पॉइंट। तो यहाँ पर छोटे-छोटे वाटर शेड और बना दिए जाएंगे कि जो बाकी काम करेंगे, जैसे कि, आ, किसी को कपड़ा धुलना है, जानवरों को नहलाना है, या फिर वाटर जो होता है हाउस होल्ड पर्पज़ के लिए यूज़ करना है, तो ये सब ले जा सकते हैं, एग्रीकल्चर के लिए यूज़ करना है। और ये जो है वो प्योर रखा जाएगा और ये रेन वाटर से सब कलेक्ट हो गया है, रेन वाटर से कलेक्ट हो गया, पानी की अवेलेबिलिटी हो गई, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर दिया, क्योंकि यहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन करनी होगी पहली चीज़, दूसरा मेंटेनेंस करना होगा, तो ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो गया। तो एक तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर दिया, दूसरा एग्रीकल्चर भी स्टार्ट कर दिया। सो रूरल एरिया में क्या है, या तो फार्मिंग कर रहे होंगे या लेबर वर्क कर रहे होंगे, तो दोनों को ही इसने एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर दिया, यानी कि पॉवर्टी को दूर करने का एक तरीका। दूसरी चीज़, इस एग्रीकल्चर से प्रोड्यूस जो आएगा उसको भी बेच करके आदमी जो है अपना जीवन जो है वो और अच्छा कर सकता है। तो इस तरीके से ये पॉवर्टी को और दूर करेगा और एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस होगा, demand and supply, rate will go down and ultimately there is again a shift in poverty. तो ये जो है पॉवर्टी को मैनेज कर देगा, इरेडिकेट कर देगा। Through this tool we can say जो गरीबी है, जो पॉवर्टी है, वो दूर की जा सकती है। तो ये काम अगेन आपका इस तरीके से लिख दिया जाएगा। क्लियर? अगेन 15 मार्क्स का क्वेश्चन है, 250 वर्ड से अब ज़्यादा नहीं लिखेंगे, दैट इज द थिंग। एक आइडिया लग गया क्या लिखना है, कैसे लिखना है और स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए। चलिए आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 का ए। क्वेश्चन नंबर 3 के ए में क्वेश्चन ये बोलता है discuss the use of chemical fertilizer, pesticide and insecticide in agriculture and its impact on human health. अब देखिए अगेन नियर अबाउट 300 वर्ड तक आप ये जाएंगे। क्वेश्चन पढ़ेंगे तो क्वेश्चन में तीन टर्म है, chemical fertilizer, pesticide and insecticide in agriculture. तो एक तो फर्टिलाइजर हो गया जिसका आपको मतलब पता होना चाहिए क्या होता है। दूसरा चीज़ पेस्टिसाइड है, इसका भी मतलब आपको पता होना चाहिए। तीसरा है इंसेक्टिसाइड, तो इसका भी मतलब आपको पहले तो तीनों में डिफरेंस पता होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में सीधे तीनों टर्म अलग-अलग लिखा है। तो इसका मतलब है कि पहली बात तो आपसे ये डिफाइन करने को बोला जा रहा है कि तीनों में क्या डिफरेंस है और यूज क्यों किया जाता है, एंड इट्स यूज, यूसेज, ठीक है, ये आपने बता दिया। दूसरी चीज़ है एग्रीकल्चर, ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें एग्रीकल्चर में यूज हो रही हैं, तो एग्रीकल्चर का कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है।
यहाँ पर अब आप करेंगे क्या, यहाँ पर आप कहेंगे देखिए कि इंडियन सॉइल कंडीशन के बारे में आप बताएंगे। इंडियन सॉइल कंडीशन, सॉइल नहीं बताएंगे, इंडियन सॉइल कंडीशन के बारे में बताएंगे that we have different different soil throughout the country like alluvial soil, black soil, ठीक है, रेड एंड येलो सॉइल, इस तरीके से आप बताएंगे। Where the humus content and the mineral composition is not uniform, many of the soils lack either nitrogen, phosphorus और humus, because of which we need to put some extra nutrient supplement so that agricultural activity can be done effectively. Clear हुआ क्या चीज़ है? तो अब देखिए इस सॉइल कंडीशन के बेसिस पे मैंने ये बता दिया कि कुछ न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है, यानी एन पी के, ये तो हो गया nutrients plus some micro nutrients. अब ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में जैसे निकेल, कोबाल्ट, आयरन, बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, इनकी ज़रूरत हो जाएगी। इन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम लोग फर्टिलाइज़र अप्लाई करते हैं। But fertilizer is not the only thing. Fertilizer के पास there is always a threat of pest attack as well as insect attack. तो पेस्ट अटैक के लिए हम लोग पेस्टिसाइड का यूज़ कर लेंगे और इंसेक्ट अटैक के लिए हम लोग इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर लेंगे। इन सब के बेसिस पे हम लोग एक इफेक्टिव एग्रीकल्चर कर पाएंगे। और ये है टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम एग्रीकल्चर, ठीक है, साइंटिफिक एग्रीकल्चर भी आप इसे बोल सकते हैं, कुछ हद तक ये सही भी होगा, ठीक है। तो आपने बेसिकली बता दिया कि what exactly is the use of all these things in agriculture, clear. लेकिन अब आप शिफ्ट करेंगे अपने आंसर को कि these things in short run prove to be very effective, but in the longer run it has shown a disastrous effect और crucial effect on Indian soil, मतलब कि soil, as well as on the health of the human and animals. अब आप बता दीजिए कि there are what are the impacts on, uh, मतलब ह्यूमन हेल्थ है, ठीक है, तो आप हेल्थ के बारे में बता दीजिए। इसके अलावा सॉइल के बारे में भी एक छोटा सा फ्लो चार्ट बना करके आप दिखा सकते हैं कि क्या चीज़ें हैं, ठीक है। हेल्थ के लिए बाकी चीज़ों को भी आप दिखा दीजिए, जैसे कि न्यूट्रिएंट के बेसिस पे मान लेते हैं मरकरी आ जाता है, या फिर आर्सेनिक की अवेलेबिलिटी हो जा रही है, या फिर, अ, नाइट्रोजन एक्स्ट्रा हो जा रहा है। तो बाकी जो चीज़ें हैं जैसे ब्लू बेबी सिंड्रोम हो गया, मिनीमाटा हो गया, या फिर कैडमियम के कारण से इटाई इटाई, तो जितनी भी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी हुई हैं, जो भी चीज़ें वो सब लिंक करते हैं ये। लेकिन जो मेन फोकस आपका रहेगा वो रहेगा न्यूट्रिएंट के इनरिचमेंट के कारण से जो प्रॉब्लम आ रही है।
तो ये आप अल्टीमेटली ह्यूमन हेल्थ को और ह्यूमन डिसीजेस को बताएंगे। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? सो हम वही यूरिया वगैरह के बारे में भी आप बता सकते हैं कि urea is the thing that is being used as a format of, uh, fertilizer and this is urea is showing, uh, multiple chronic diseases on the human health. ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को आप लिख देंगे, that's all. The main thing that I want you to discuss here is how you can use this soil thing and how you can use this thing, nutrient and all that, कैसे आप इस चीज़ को इस आंसर में इंटीग्रेट करेंगे और अल्टीमेटली इस आंसर को आप कंप्लीट करेंगे। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? साथ ही साथ में आप यहाँ पर क्या है कि एक मैप भी बना सकते हैं और इस मैप के बेसिस पे आप दिखा सकते हैं कि कौन-कौन सी डिसीजेस कहाँ-कहाँ पर फैल रही हैं। जैसे ये भी जो है ना काफ़ी डिफाइंड टाइप का ही है कि कहाँ-कहाँ से जो होता है एक तरीके से कौन-कौन सी डिसीजेस कहाँ-कहाँ पर फैली हुई हैं, तो उसका एक अपना लोकेशन है। ठीक है, ये तो चीज़ें हो गई। इसके कारण से थोड़ा सा आप अगर और लिखना चाहें तो सैनिटेशन इशू को भी लिख सकते हैं कि, अ, frequent use of these fertilizers, pesticides and insecticide are leading to water pollution and sanitation problem, because of which water is getting polluted, and this is again showing, uh, disaster effect on the human health. और फिर जो वाटर के कारण से जो प्रॉब्लम्स है, डायरिया, टाइफाइड एंड जितनी भी चीज़ें हैं वो सब आप वो भी चीज़ें लिख सकते हैं, लेकिन लास्ट पैराग्राफ में छोटा सा एज अ पार्ट है तो ऑफ द कंक्लूजन। ठीक है, लास्ट में अगर आप लिखना चाहें तो इसका एक सोल्यूशन भी लिख सकते हैं कि किस तरीके से हम, अ, इस चीज़ को ओवरकम कर सकते हैं। क्लियर हो गया? So that is the thing ultimately and, uh, this is the, this is too much about the answer. ये चीज़ आप लिख करके अपना आंसर को, अ, बढ़िया कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन नंबर 3 आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 3 का B, and, uh, this is the most, most, uh, I would say कि toughest question of this paper, क्योंकि देखिए यहाँ पर समझ में आपको नहीं आएगा क्या लिखना है। तो एक तो तरीका यह है कि जो क्वेश्चन नंबर 3 है इसको स्किप करिए, या फिर इस 15 नंबर के क्वेश्चन में, आ, कोशिश ये करिए कि 6 नंबर तक आ जाए, बस ये कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते हैं इसमें, because there is no geography at all. अब क्या कर सकते हैं इसमें, देखिए क्वेश्चन पहले पढ़ लीजिए। Examine ongoing space programme in India, तो पहली चीज़ स्पेस प्रोग्राम है। दूसरी चीज़ है इम्प्लीकेशन फॉर नेशनल सिक्योरिटी। अब देखिए नेशनल सिक्योरिटी का नाम जैसे ही आप सुनेंगे तो आपको नाम आएगा गगन का, नाविक का, ठीक है, बस यही दो चीज़ें आपको ध्यान आएंगी। इसके अलावा अगर बहुत याद होगा तो जी सैट 17 के बारे में आपको पता होगा कि सार्क के लिए छोड़ा गया था कि आसपास की कंट्री में भी हम थोड़ा सा मॉनिटर कर सकें, दैट इज द थिंग। अब देखिए यहाँ पर क्या है, क्या आप लिखेंगे, आप यहाँ पर सैटेलाइट प्रोग्राम के बारे में बताएंगे, सैटेलाइट प्रोग्राम, और इस सैटेलाइट प्रोग्राम को भी लिंक करेंगे एटमॉस्फेरिक लेवल से, एटमॉस्फेरिक लेवल से, और आप बताएंगे कि we have different different layers in which Each layer is, uh, each layer is having its significance in different different things. जैसे कि अगर ट्रोपोस्फीयर तक देखेंगे तो एटमॉस्फेरिक फिनोमिना है, मीजोस्फीयर में देखेंगे तो टेम्परेचर वहाँ पर, अ, डिफरेंस होते हैं, और इसके बाद से आपकी बाकी चीज़ें हैं जो ionosphere, exosphere and all that आ जाती है। So we actually put our satellites in the mesosphere, और यहीं पर आपका geography यूज हुआ कि मीजोस्फीयर में हम अपने सैटेलाइट को रखते हैं ताकि जो डिसरप्शंस हैं आयंस के कारण से वो ना होने पाएँ और एनर्जी भी हमारी सेव होती है। अब इस सैटेलाइट प्रोग्राम में आप बताएंगे we have different different things. जैसे एक होती है जिसको हम लोग बोलते हैं remote sensing, this is remote sensing, और दूसरी होती है जो कम्युनिकेशन होती है, दिस इज कम्युनिकेशन। ठीक है, कम्युनिकेशन के लिए आप बता सकते हैं जैसे जी सैट वगैरह हो गई, और इसके लिए आप बता सकते हैं जैसे I R N S S. बाकी अगर कुछ का नाम अगर याद हो तो you can just, uh, uh, write it here कि कौन-कौन से सैटेलाइट्स हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे-कैसे हैं, तो ये चीज़ें हैं। ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के बारे में अगर आप बताना चाहें तो कुछ प्रोजेक्ट का नाम आप लिख सकते हैं। मेनली आप इन प्रोजेक्ट को फोकस करेंगे इसलिए क्योंकि ये नेशनल इंपॉर्टेंस बाद में, अ, लिंक करने को बोल रहा है। तो आप जो भी प्रोजेक्ट लिखना चाहें, जो भी आपको याद हो, करंट अफेयर्स में बहुत सारे प्रोजेक्ट वगैरह के बारे में आपने पढ़ा होगा, इन प्रोजेक्ट को लिखने के बाद सीधे आप शिफ्ट हो जाएंगे अपने मेन मुद्दे पर, NavIC, Gagan and lastly G SAT 17। इस नाविक के बेसिस पे बता दीजिएगा कि we have different different resolutions for, uh, normal people और the citizen and, uh, different resolution for our defense forces. So can we can our defense forces can watch very closely to the neighboring areas of the India, and this can prove to be, uh, effective for national security also. ठीक है, तो ये गगन, नाविक और जी सैट 17 के बारे में आप लिख करके इसको डिफाइन कर सकते हैं। इसमें पूरी की पूरी जो geography है वो यही है कि आप सीधे यहाँ पर एटमॉस्फेरिक लेवल्स का, अ, एटमॉस्फेरिक लेवल्स के बारे में आप बता सकते हैं। दैट इज ऑल। ज़्यादा टेक्निकलिटी मत लिखिएगा, जो एटमॉस्फेरिक साइंस वाले होंगे या फिर एरोस्पेस वाले होंगे, इंजीनियर वगैरह किए होंगे, अपनी टेक्निकल लॉन्ग, अ, जो नॉलेज है उसको मत बताइएगा, अदरवाइज़ यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि जो एग्जामिनर है वो हो सकता है कि वो टेक्निकलिटी में जाने पर फिर ये लगेगा कि वो ज़्यादा लिख रहे हैं। तो ये काम मत करिएगा, geography लिखिए and this is too much about this geography. और बाकी 250 वर्ड में लिखना है, आप इजीली 50 वर्ड तो एटमॉस्फेरिक लेवल पे ले जा सकते हैं, और बाकी के 100 वर्ड आप अपने रिमोट सेंसिंग, कम्युनिकेशन, सैटेलाइट, इन लोगों को डिफाइन करते हुए इनके प्रोजेक्ट्स के बारे में बता दीजिए। और फिर लास्टली जो आपकी 100, 125 वर्ड जो बचे हैं उसमें नाविक, गगन और इसके जो नेशनल सिक्योरिटी वगैरह है उसके बारे में आप बता दीजिए। तो easily you can again tackle this question. शुरुआत में हो सकता है आपको लगे कि यार क्या लिखें इसमें, क्या नहीं लिखें, लेकिन अल्टीमेटली अगर आप इसको फोकस करेंगे then you can obviously easily write this question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the rainfall pattern and correlate it with spatial distribution of natural vegetation in India. And this is the I guess simplest question. ये एक्चुअली फॉर्म ही इसीलिए किया गया है, ये simplest question of the paper है, सबसे आसान क्वेश्चन यही है। क्यों? क्योंकि इसमें दो क्वेश्चन ऐसे दे दिए गए थे जो आपको डिस्टर्ब कर दिए होंगे, और ये लालच होती है, दिखाया जाता है कि देखो ये दोनों क्वेश्चन करोगे तभी वाला कर पाओगे। अब इससे पहले आपका क्वेश्चन था सैटेलाइट वाला, और उससे पहले आपका क्वेश्चन था केमिकल फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड वाला। ये दोनों ही क्वेश्चन काफ़ी टफ हैं कि कैसे आप geography इसमें लिंक करेंगे, लेकिन अगर इन दोनों को आपने कर लिया then this is the reward for this question कि आपने अटेम्प्ट किया, now take this reward. And बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, देखिए रेनफॉल पैटर्न के बारे में बताना है। मुझे लगता है कि हर एक geography optional के लिए दिस इज द सबसे ईजीएस्ट थिंग। रेनफॉल पैटर्न आप बताएंगे, साथ ही साथ में आप इसके इंडिया के मैप को चिपकाएंगे और यहाँ पर आप बता देंगे कहाँ 200 से ज़्यादा होती है, 100 से ज़्यादा होती है, 150 वाली, मतलब ये इजीली लिख सकते हैं। Spatial distribution of natural vegetation, अब आप मुद्दे पे आ जाइए, नेचुरल वेजिटेशन। अगर किसी को क्लिक नहीं कर रहा है तो मैं बता दे रहा हूं, this is actually Koppen classification, this is Koppen classification. Vegetation को लेकर के ही तो इन्होंने बताया था, ठीक है। या फिर थोड़ा सा और अगर बढ़ जाएंगे, थॉर्नथवाइट क्लासिफिकेशन, काम खत्म हो गया आपका। यही आपको लिखना है स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन में। क्लियर हो गया क्या चीज़ है, किस तरीके से आपने। अब यहाँ पर देखिए टेक्निकलिटी नहीं लिखनी है आपको कि ए एफ क्या है, ए एम क्या है, ए डब्ल्यू क्या है, बी डब्ल्यू क्या है, ये नहीं। कोपेन क्लासिफिकेशन का जो बेसिस था और जो इसका आफ्टर इफेक्ट था रीजन के बारे में, वो बताना है आपको, ठीक है। जैसे इक्वेटोरियल, अ, रेन फॉरेस्ट या फिर जो इक्वेटोरियल, अ, या ट्रॉपिकल मानसून, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लिखनी है। कोपेन क्लासिफिकेशन का एक नाम लिख सकते हैं आप, लेकिन इसकी जो टेक्निकलिटी है, जो, अ, एक तरीके से अल्फ़ाबेट्स वगैरह यूज़ किए गए थे, वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लिखना चाहते हैं तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट लिखिए, फिर बगल में ब्रैकेट में लिख सकते हैं A F defined by Koppen. Clear हो गया। तो this is the simplest question and we are not going, uh, into too much of this discussion for this question, क्योंकि इजीली आप टैकल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, discuss the political aspect of Himalaya and, uh, explain how it has affected the geo strategy, geopolitics and regional consciousness of Indian federalism. अब देखिए यहाँ पर गोला पड़ा हुआ है इंडियन फेडरलिज्म में, and this is the most disturbing keyword for this question. अब देखिए यहाँ पर देखेंगे आप, एंड, uh, सबसे पहले लिखा है पॉलिटिकल एस्पेक्ट ऑफ हिमालय के बारे में, ये इजीली आप लिख सकते हैं। This is political aspect, of Himalaya. ये आप इजीली लिख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं। आप पॉलिटिकल एस्पेक्ट में एक तो आप बाउंड्री वाइज भी आ सकते हैं, ठीक है, बाउंड्री वाइज जैसे चाइना के साथ में बाउंड्री लगती है, नेपाल के साथ में बाउंड्री लगती है, इसके अलावा आप पाकिस्तान के साथ में बाउंड्री लगती है, अफगानिस्तान के साथ में बाउंड्री लगती है। Keep in mind POK is part of India and फिर अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री लगती है, ठीक है। दूसरा क्लाइमेटिक, क्लाइमेटिक फैक्टर के बेसिस पर भी आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। जैसे हिमालय पोलर जो विंड्स है उनको रोकती है और इस तरीके से जो चीज़ें होती हैं वो आप यहाँ पर पॉलिटिकल एस्पेक्ट में इन सब चीज़ों को दिखा देंगे। क्लियर, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, you can just easily write 50 to 60 words here, बहुत ईजिली लिख सकते हैं। आगे देखते हैं second part of the question, explain how it has affected the, क्या क्या चीज़ें, जियो स्ट्रैटेजी। देखिए क्वेश्चन क्या होता है, upsc के खुद आंसर भी बता रहे होते हैं, कैसे बता रहे हैं देखिए, जियो स्ट्रैटेजी, जियो पॉलिटिक्स, फिर रीजनल कॉन्शियसनेस, रीजन कॉन्शियसनेस, ठीक है। लास्ट में जो टर्म दिया है इंडियन फेडरलिज्म, ये थोड़ा सा डिस्टर्बिंग है, इसको अभी देखते हैं क्या चीज़ है फेडरलिज्म, ठीक है। इंडियन फेडरलिज्म के बारे में तो खैर आपको पता ही है कि चीज़ें क्या होती हैं। इंडियन फेडरलिज्म में आप सीधे सीधे आ सकते हैं कि, अ, स्टेट के बारे में है, स्टेट मैनेजमेंट करना है आपस में, ये सब चीज़ें हैं, कैसे सेंटर और स्टेट के बीच में रिलेशन है, that is the thing, centre state relation, this is federal thing, ठीक है। जियो स्ट्रैटेजी का मतलब क्या है, geographical, this is geographical strategy, how you are using the geography for, uh, strategy making, या फिर स्ट्रैटेजिक एरियाज, जो भी पीक पॉइंट्स हैं, this are peak points, climate, ये सब चीज़ें इस जियो स्ट्रैटेजी में चली आएँगी। दूसरा है geopolitics, how you are using Himalayan belt for politics या फिर इंटरनेशनल अफेयर या फिर डिप्लोमेसी, डिप्लोमेसी में किस तरीके से इसको यूज लिया जा रहा है। No doubt Indo China and, uh, Indo Pakistan, इन दोनों का यहाँ पर हमें लिंक करना पड़ेगा। क्लियर। अब यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है वो है लद्दाख का एरिया और जम्मू एंड कश्मीर का एरिया। इन दोनों एरिया को बेसिकली हमें इंटीग्रेट करना होगा। कैसे करेंगे देखते हैं। फिर उसके बाद है regional consciousness. No doubt all these things are mountain areas, mountain areas and these are different from other part of the Indian, uh, geography. ठीक, अब यहाँ पर आप सिंपली इन तीनों चीज़ों को लिंक कर दीजिए इस फेडरलिज्म से कि फेडरलिज्म में सेंट्रल स्टेट रिलेशन कैसे होना चाहिए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ये दिखाना है कि what is the importance, importance मतलब स्ट्रैटेजिक एरिया के क्या क्या सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंस है, पहली चीज़। इंटरनेशनली क्या है, क्योंकि जियो जियो लगा हुआ है, दिस इज जियो जियो, ठीक है, इसलिए इंटरनेशनली क्या इंपॉर्टेंस है। दूसरी रीजनल क्या इंपॉर्टेंस है, रीजनल इंपॉर्टेंस, जैसे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं, जैसे आपका एप्पल होता है, फिर उसके बाद से, अ, अखरोट वगैरह होता है, फिर लकड़ियाँ वगैरह पाई जाती हैं, कई तरीके की पाई जाती हैं, फिर आपका कल्चरल एस्पेक्ट भी है यहाँ पर। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं with respect to the economy of the country, with respect to strategy of the country and with respect to culture of the country. And obviously there are many problems also associated with these regions. तो जो इसकी इंपॉर्टेंस बताएंगे, साथ ही साथ में फिर इसके प्रॉब्लम्स के बारे में बता देंगे, और इस प्रॉब्लम के बेसिस पे ही बोलेंगे there should be greater emphasize by the central government and there should always be a strategy and there should always be a healthy relation between the state government of these states and central government. अब यहीं पर आप बता सकते हैं कि जैसे होता क्या है कि, अ, जो हिमालयन स्टेट्स होते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, वहाँ पर जो इकोनॉमी का या जो शेयर होता है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम में 90-10 का होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर एक्स्ट्रा फोकस भी किया जाता है। ये हुआ फेडरलिज्म के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा अगर लैंग्वेज और टोन में अंतर देखेंगे आप कि this is the question, this may be asked in your economy paper GS वाले, या फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है अगेन पॉलिटी के भी पेपर में, तो वहां पर हमारी स्ट्रैटेजी पॉलिटिकल रहेगी, वहां पर हम लोग लॉ ज़्यादा बात करेंगे, आर्टिकल्स ज़्यादा बात करेंगे। यहाँ पर हमने प्योरली geography बात किया है, हर जगह हम लोगों ने कहीं पर भी कनेक्ट किया है तो पॉलिटिकल भी चीज़ें लेकर के आ रहे हैं, तो स्ट्रैटेजिक एरिया और उसके बाद माउंटेन दिखा रहे हैं। सो ये आपको थोड़ा सा कीवर्ड्स वगैरह ग्रिप में लेने होंगे आंसर लिखने के लिए। Otherwise this question is again very tough and Indian federalism लिख करके ये क्वेश्चन की कॉम्प्लेक्सिटी को और बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। बाकी तो आपको समझ में आ गया होगा चीज़ें कैसे लिखना है, एक आइडिया दे दिया गया है कि कैसे आप क्या करेंगे और फ्लो कैसे मेंटेन करेंगे। That is the thing, clear. Second last question of today's discussion देखते हैं। यहाँ पर देखिए, पहली चीज़ बोली गई है कि examine the development of information technology in India and its influence on work culture and society. Again थोड़ा सा डिस्टर्बिंग क्वेश्चन, थोड़ा सा यहाँ पर भी अगेन, अ, प्रॉब्लम हो सकती है कई लोगों को। देखिए अगेन जो फोर्थ क्वेश्चन है वो भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है। Obviously there will be a reward question, देखेंगे क्या रिवॉर्ड क्वेश्चन है। फिलहाल देखते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हो रहा है, तो पहला तो कीवर्ड मिल गया मुझे आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसमें क्या है, दो चीज़ें बताना है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्रॉस्पेक्ट क्या है इंडिया में, और दूसरा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की प्रोग्रेस क्या चल रही है, यानी कि डेवलपमेंट क्या चल रही है। ठीक है, प्रॉस्पेक्ट के बारे में तो आप हर चीज़ बता देंगे, जैसे geography, जैसे मॉनिटरिंग, ठीक है। अब यहाँ पर भी ध्यान रखना है हमें, हमें ज्योग्राफिकल लैंग्वेज यूज़ करनी है, तो geography में, मॉनिटरिंग में, कम्युनिकेशन में, कम्युनिकेशन, ठीक है। इसके अलावा remote sensing, this is again the thing, remote sensing. अब केवल geography नहीं लिखेंगे, ऐसा नहीं है, हम लोग बाकी चीज़ें भी यूज़ कर लेंगे, जैसे इंडस्ट्रीज़ में भी यूज़ करेंगे, industrial geography is also part of geography. इसके अलावा हेल्थ में, मेडिसिन में, बहुत सारी चीज़ें और भी हैं, डॉट डॉट डॉट, एजुकेशन में, ठीक है, डॉट डॉट डॉट। डेवलपमेंट क्या लिखेंगे, अब हम लोग आ जाएंगे मेन मुद्दे पे कि क्या डेवलपमेंट चल रही है। With respect to geography we can say that our satellites are now IT enabled. हम लोग जो यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ कर रहे हैं, सो सैटेलाइट का यूज़ कर देंगे। सैटेलाइट के बारे में आप बता देंगे। इनफैक्ट जो नाविक प्रोग्राम वगैरह है उनका नाम लिख देंगे आप, ठीक है, नाविक, I R N S S, जो एटॉमिक क्लॉक्स वगैरह लगाई गई हैं उनके बारे में। मॉनिटरिंग के बारे में आप बता देंगे। यहाँ पर भी क्या है, सैटेलाइट वाली ही चीज़ है, ठीक है। गगन वगैरह के बारे में आप बताना चाहें तो बता सकते हैं। कम्युनिकेशन के बारे में बता देंगे। तो हम लोग कंटिन्यूअसली जी सैट्स वेबसाइट्स वगैरह, मतलब कि जी सैट सैटेलाइट वगैरह हम लोग लॉन्च करते रहते हैं। तो ये सब चीज़ें हो गई। इंडस्ट्री वगैरह, हेल्थ वगैरह, इन सब चीज़ों में हम लोग बाकी रोबोटिक्स आप लिखना चाहें तो रोबोटिक्स लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई डेवलपमेंट। कुछ प्रोजेक्ट्स के नाम अगर आपको याद हो वो भी लिख सकते हैं, जैसे IT development या जितनी भी चीज़ें हैं अगेन, तो वो ये ज़्यादा कुछ खास नहीं है and you just have to examine it. अब इसके बाद से है कि कैसे वर्क कल्चर और सोसाइटी पर इसका फ़र्क क्या पड़ रहा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर दो चीज़ें हैं, वर्क कल्चर और दूसरा है society. Keep in mind we have to use geography here, ठीक है। अब यहाँ पर आप जब वर्क कल्चर के बारे में लिखेंगे तो आप सबसे पहले तो सिंपली बता देंगे कि obviously industries are expanding, industries expand कर रही हैं because of the IT. अब यहाँ पर आप चीज़ों को लिखना शुरू करेंगे कि जैसे we have different different models again, जैसे मिडल का जो मॉडल है, इस मिडल के मॉडल में क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी होती है। अगेन यहाँ पर लेबर फोर्स अवेलेबिलिटी होती आएगी and the all the region will try to you can say कि आपस में अलाइन होना शुरू कर देंगे। फ्रीडमैन की थ्योरी के बारे में भी आप लिख सकते हैं। फ्रीडमैन की थ्योरी ये भी क्या है, कोर पेरिफेरी, ठीक है। यहाँ पर भी जो सिस्टम है, जो इंडस्ट्रीज है, वो भी अलाइन हो जाएंगे and there will be obviously a work culture कैसा आ जाएगा, लिंक बेस। सिस्टम्स एनालिसिस में जो लीनियर लिंक वगैरह बात किए थे, कैस्केडिंग लिंक वगैरह बात किए थे, वो लिंक यहाँ पर आ जाएगा। एक दूसरे के लिए लिंक मेंटेन करेंगे। जैसे मान लेते हैं कोई मोटरसाइकिल बना रहा है तो कोई एक बंदा टायर बनाएगा, कोई एक बंदा उसका जो बॉडी पार्ट है वो बनाएगा, कोई एक बंदा इलेक्ट्रॉनिक पार्ट बनाएगा, कोई एक बंदा शीशे वगैरह का काम करेगा। So this kind of thing will happen and this is the thing which actually Friedman has discussed. तो ये वर्क कल्चर के बारे में बता देंगे। लेकिन एक और चीज़ यहाँ पर बताएंगे कि, अम, जो लेबर फोर्स है वो कहीं ना कहीं एक हमें स्किल चाहिए होगा। लेबर फोर्स की जो अवेलेबिलिटी है वो थोड़ी सी बदल जाएगी, अलग टाइप की हो जाएगी। तो एक यहाँ पर लेबर फोर्स वाली जो प्रॉब्लम है वो आप दिखा सकते हैं कि, अ, दिस मे ग्रो। एंड, अ, एक चीज़ और बता सकते हैं, जो सीबीडी टाइप का कंसेप्ट है वो लोकल लेवल पे डेवलप होना शुरू हो जाएगा। सीबीडी, ठीक है, सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट वगैरह जो होते थे लोकल लेवल पे डेवलप होना शुरू हो जाएंगे। प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ जाएगा। ये सब चीज़ें लिख देंगे। ये हो गया काम खत्म। सोसाइटी में क्या फ़र्क पड़ेगा? सोसाइटी में भी अगेन बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा। अब जितने भी सोसाइटीज़ होंगी they will be like isolated. क्यों? क्योंकि अब जो ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है वो उनको उनके ही पास में, उनके ही एरिया में हर एक चीज़ की अवेलेबिलिटी करा देगा, सबसे पहले नंबर वन। दूसरी चीज़ इजी कम्युनिकेशन कर देगा, ये भी एक अच्छा चीज़ हो जाएगा IT के लिए। तीसरी चीज़ ईज कर देगा, कन्वीनियंट कर देगा सोसाइटी को कनेक्ट करने में और चीज़ों को बताने में। तो ये हो जाएगा। Time, um, you can say time save होगी। इसके अलावा जो लिंक, बड़ी सी लिंक थी वो अब छोटी हो जाएगी, क्योंकि अब क्या है, directly you can reach to any place. तो ये चीज़ हो जाएगी। तो बाकी उसके बाद से चीज़ों को आप आराम से लिख सकते हैं। दिस इज़ द मेन, uh, जो यहाँ पर मेन चीज़ थी वो ये थ्योरीज बताने वाली थी, मेन डेवलपमेंट यही था। क्लियर हो गया क्या चीज़ें? बाकी देखिए इसके साइड इफेक्ट्स, मतलब साइड इफेक्ट का मतलब कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इफेक्ट्स तो हैं ही, और उस इफेक्ट को भी आप लिख सकते हैं। This is the challenging question है, ये लिखना ये थोड़ा सा टफ होगा। आगे बात करते हैं। And this is the last question for today and this is the reward question. Again देखिए दो क्वेश्चन जब टफ आते हैं तो एक क्वेश्चन रिवॉर्ड क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। देख करके यह पता लग गया होगा आपको। Present status of age structure and availability of workforce in simply term dividend. ठीक है, डेमोग्राफिक डिविडेंड का क्वेश्चन है, सीधे सीधे आपको लिखना है। एज स्ट्रक्चर में आ जाएंगे तो वही जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल के बेसिस पे आप बता देंगे कि there are different different stage, first stage, second stage, third stage. So we are moving in between second to third and that is why we are having, um, controlled birth rate and controlled death rate, जिसके कारण से हमारी जो पॉपुलेशन है वो अब कुछ बल्जिंग नेचर में आ गई है, जिसके कारण से हमारा जो एज स्ट्रक्चर है वो अब एवरेज स्ट्रक्चर, एवरेज आज की डेट में जैसे 37 ईयर्स है, जो कि आगे जाकर के 2050 तक में हमारा जो एज स्ट्रक्चर है वो 29 ईयर्स हो जाएगा। And this is the most important thing because ये जो होती है लेबर फोर्स, लेबर अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी कराएगा, जिसके बेसिस पे हमारी इकोनॉमी ऑफ द कंट्री काफ़ी ग्रो करेगी। तो इस चीज़ को बहुत ईजिली आप लिख सकते हैं, बाकी खैर इसमें ज़्यादा कुछ बताने वाली चीज़ नहीं है। So that is the thing.
ठीक है, सो हम लोगों ने सेक्शन ए को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया। This is all for today. और अगर कोई डाउट होता है या किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम होती है या किसी क्वेश्चन में आपको ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ छूट गई है या कुछ और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, then obviously you can reach us by using the methods. इन चीज़ों को मेथड का यूज़ करके आप बिल्कुल अपने आंसर को, अपने सजेशन को हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन बी के साथ कल इसी समय पे। Till then good bye and thank you so much.